विश्वे के सबसे बड़े बोल्ड यानि यूपी बोल्ड की परिक्षाओं का आज से आगाद हो चुका है हम इसे में मौझूद हैं राच्किये जुबली इंटर कॉलेज में और यहाँ पर आप देख सकते किस सांसे जो परिक्षार्ती हैं वो पहुंच रहे हैं और खाज बात ये कि इन परिक्षार्तियों के स्वागत के लिए भी विशेश तैयारी की गई है इस्टूडेंट्स यूँ है वो तनाव मुक्त होकर परिक्षा दे सके हैं इसके लिए यहाँ पर इन लोगों को टीका लगाया जा रहा है उनमें टॉफी फूल ये बाटकर उनका स्वागत किया जा रहा है परिक्षा केंद्र पर जो लखनव के डिया यूएस हैं राकेश पcompag जी वो खोद इस समयै यहां पर मौझूद है तमाम जो बाकी टीचारी है वो यहां पर मौझूद हैं और देख सकते हैं कि किस तरह से जो टीचर है वह यहाँ पर बच्चों को टॉफी दे रहे हैं उन्हें टीका लगा रहे हैं कुछ इस्टूडेंट से बाचीत का सिलसिला जो है वो हम सबसे पहले आगे बढ़ाएंगे लेकिन उससे पहले यह देखे दही को शुब माना जाता है तो उसके लिए यहां पर दही भी रखी गई है हाथ में कुछ लोगों हैं जिस पर उत्सा उद्यम मादमिक शिक्षाइबा की तरक से सारी तैयारी और सीथे चलते हैं सबसे पहले जो डिया योएस हैं राकेश पांटे जी उनसे बात करते हैं सर यूपी बोल्ट सबसे बड़ा बोल्ट परिक्षाओं का आगास स्वागत की तैयारी हम देखने बड़ी विशेश है यह एक प उनका स्वागत कर रहे हैं यहां पर ताकि उनको अंदर जो तनाओ की भावना है दूर हो सके रिलाक्स होके पर इच्छा दे सके इस्टूडेंट को को कोई मैसेज भी देंगे आज एस्टूडेंट के लिए मेरा यही बैसेज है कि अब तक जो उन्होंने पढ़ाई की है उ पर शान दिमाग से उत्तर लिके बस यही मेरा मैसेज है सुरक्षा को लेकर किस तरह के इंतजाम जो नकल वहीं परिक्षा की बाद है सुरक्षा को लेकर बहुत व्यापक इंतजाम किये गए हैं सभी 126 परिच्छा केंद्रों पर डिम साहब की तरफ से स्टाटिक मैस्ट्रेट तैनात किये गए हैं इसके लावा पूरे जनपद को चार जोन में बाढ़कर जोनरल मैस्ट्रेट तैनात किये गए हैं और 16 अलमारी है जिसमें परशनपत रखे गए हैं और वो 24 घंटे CCTV की निगरानी में हैं और जैसा कि आपको जानकारी है यहां हमारे राज के जूबली इंटर कॉलेज में कंट्रोल रूम मनाया गया है जिसमें से हम सभी 126 परिच्छा केंद्रों को लाइब देख सकते हैं कुछ इस सुडेंट से भी बातचीत करते हैं जानते हैं वो इस समय कैसा महसूस कर रहे है क्योंकि पहला दिन परिक्षा का क्या नाम है बिटा आपका बश्रा रहां यह बताओ आओ पहला एक्जाम है और पहली बार बोल्ड एक्जाम दे रहे हो नर्वस यह बिल्कुल कूल तो यहां पर आप देख सकते हैं जो स्थिटेंट का कहना है कि काफी वह एक्जाम है अपνे जोलेकर नर्वसने सुना सभाविक भी हो जाता है कई आपको की बॉल्ड एक शब्द ऐसा होता है जिस की वगजा से लोगों में करतेकर लोगों मैं कुछ डर आता है लेकिन बोल्ड परिक्षा है कोई बहुत बड़ी चीज नहीं ये मैसिज लगातार टीचर्स जो है ऑफिसर्स जो है वो इन इस्टूडेंट्स को दे रहे हैं कुछ और इस्टूडेंट्स हैं उनसे भी हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि वो क्या कहना चा उखरोके हैं सुरेड टिवारी जी उनसे भी हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले बातचीत आगे हम करेंगे यहां पर स्वागत किया रहा है और यानि स्टूडेंट्स को भी फूल और जो अधिकारी है उनको भी फूल दिया जाना तो यहां पर जो जॉइन डिरेक्टर हैं उनसे भी बातशीत करते हैं सुरें तिवारी जी यहां पर आए हैं सर बोल्ड परिक्षाओं का आगाज किस तरह की तैयारी जनपद लगनों में कुल 126 परिच्छा के इंद बनाये गए हैं और सभी परिच्छा के इंद ब्यवस्थापबा कि स्टेटिंग मजिश्टेट की ब्यवस्था की गई है सभी परिच्छा के इंद्रों में परिश्व पत्रों की सुरच्छा के लिए स्ट्रांग रूम डबल लाक आलमारी की ब्यवस्था है इसके लामा हर परिच्छा कच्छ में दो-दो cctv कैमरे लगे हुए हैं जिनके माध्यम से जिले अस्तर से और इस्टेट अस्तर से भी निगरानी की जा रही है और इसके लामा हर परि बड़ा दिन आज उनके लिए है कहीं ना कहीं क्योंकि जब परिक्षाओं की बात आती है तो एक excitement, एक nervousness होती है लेकिन काफी बड़ा दिन होता है यह इने students के लिए भी तो उनसे बात करते हैं यहां पर जी क्या नाम है आपका में नम दीपा है आज एक्जाम देने आए हूँ है नर्वास है या excitement है उत्सा है खबराहट कुछ रही है अची बात है आपका नम अरीबा खान पेपर देने आज आए है तो खबराहट में है या बैटर होगा नर्वेसिंग में नहीं है नाम स एक्साइटमेंट तो होगी आभी बोर्ट का तो है नहीं हाँ इंटर भी है फरस्टियर सब कुछ है तो यहां पर देखी सुडेंट्स यू है अपने एक्जाम्स देने के लिए आयो है काफी बड़ी संख्या में उनका साफ कहना है कि किसी को कुछ एक्साइटमेंट है किसी कि वैसे यहां पर नर्वसने से कुछ और स्टूडेंट्स के पास हम चल रहे हैं बात्चीत करने के लिए उन से जानते हैं क्या नाम है आपका जुहारफी तो आज पहला एक्जाम नर्वस या कॉन्फिडेंट थोड़ नर्वस है कि तयारी पूरी जी पूरी नर्वस क्यों तोड़ा पहली बारे ना तो तोड़ा भी निया निसलिए एक्साइटमेंट है बोल्ड एक्जाम जी बिल्कुल अल्वस अब देखें यहां पर यह बच्चों का स्वागत शुरू हो चुका है उनको टॉफी दी जा रही है टीका लगाया जा रहा है और यह पूरा नजारा यहां पर उनको दही खिला कर उनका स्वागत किया जाना आप देख सकते हैं यह सारी तैयारी यहां पर की गई है इन इस्टूडेंट्स को लेकर क्यामरा सही होगी प्रमोट के साथ शैले शरोरा एबीपी गंगा तक नौग एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की